Hello everyone, welcome to Solitude Education. So engineers, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि SOLITUDE EDUCATION के यूट्यूब चैनल पे आपका ब्रिज इंजीनियरिंग की drawing reading का आपकी कंप्लीट सीरीज चल रही है। पार्ट वन, पार्ट टू जो है आपका ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। आज की जो वीडियो है आपका पार्ट थ्री है। लिंक आपको जो है पार्ट वन और पार्ट टू का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके वहां पे पार्ट वन और पार्ट टू को देख सकते हैं। आज की वीडियो में हम लोग जो है काफी एक इंपॉर्टेंट टर्म के बारे में बात करेंगे जो कि आपका मोस्टली इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में आपका यूज किया जाता है। अभी जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि आपका यहाँ पे की प्लान करके एक टर्म आपकी मेंशन है, इसके ऊपर आपका यहाँ पे लिखा हुआ है propose bridge C H three plus two eighty eight kilometre. तो आज बेसिकली हम इसी के बारे में बात करेंगे कि किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में अगर आपका वन प्लस जीरो जीरो लिखा हुआ है या फिर वन प्लस थ्री फिफ्टी लिखा हुआ है, टेन प्लस समथिंग लिखा हुआ है, तो इसका क्या मतलब होता है और क्या इसका जो है आपका यूज किया जाता है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ जो है आपको वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसके अलावा अगर आप किसी भी टॉपिक पे, सिविल इंजीनियरिंग के किसी भी टॉपिक पे अगर आप वीडियो चाहते हैं तो टॉपिक का नाम आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा, हम उस पर आपको जो है हमारे चैनल पे वीडियो आपको अपलोड करके देंगे। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बेसिकली जो टर्म अभी हम लोगों ने आपका देखा था उस टर्म को हम लोग बोलते हैं आपका chainage, ठीक है। ये सर्वे के अंदर आप लोगों ने काफी टर्म सुनी होगी। मोस्टली जितने भी आपके जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट होते हैं, चाहे आपका हाईवे का प्रोजेक्ट हो, चाहे आपका रेलवे का प्रोजेक्ट हो, पाइपलाइन से रिलेटेड कोई भी प्रोजेक्ट हो, तो इस तरह के प्रोजेक्ट्स के अंदर आपका जो है chainage काफी इंपॉर्टेंट रोल जो है आपका प्ले करता है। बेसिकली इसका यूज किया जाता है किसी भी पॉइंट को या फिर किसी पर्टिकुलर लोकेशन को आइडेंटिफाई करने के लिए। डेफिनेशन के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि it represent the distance of a specific point along the linear feature from a reference point. थोड़ी सी टेक्निकल है लेकिन इसको थोड़ा सा हम लोग आपका समझने की कोशिश करते हैं। बेसिकली हाईवे के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं या फिर जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट होते हैं, मान लीजिए कोई रेलवे लाइन है या फिर कोई भी आपका हाईवे का कोई भी प्रोजेक्ट है, तो उसके अंदर आपका क्या होता है कि काफ़ी लंबे आपके वो प्रोजेक्ट्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें वहाँ पे आती हैं। कहीं पे आपका कोई सिटी आती है, कहीं पे ब्रिजेस आते हैं, कहीं से कोई आपका जो है अंडरपास पास होता है, कहीं पे ओवरब्रिज आपका पास होता है, कहीं से कोई रेलवे लाइन क्रॉस कर रही होती है। तो इन सब पर्टिकुलर पॉइंट की लोकेशन को कैसे आइडेंटिफाई किया जाएगा उसके लिए आपका जो है डेवलप किया आपका क्या chainage सिस्टम, ठीक है। इसके अंदर आपका क्या होता है कि मान लीजिए अभी एक एग्जांपल से हम लोग समझते हैं कि अगर एक रोड का प्रोजेक्ट जो है आपका जब कोई स्टार्ट होता है, जिस पर्टिकुलर पॉइंट से आपका किसी भी रोड का प्रोजेक्ट आपका स्टार्ट होता है, तो उस स्टार्टिंग पॉइंट को हम लोग जो है आपका क्या बोलते हैं, जीरो chainage, ठीक है। क्या बोलते हैं उसको आपका जीरो chainage, मतलब जिस पॉइंट से आपका स्टार्ट हुआ है। मान लीजिए दिल्ली से कोई आपका एक्सप्रेसवे, कोई हाईवे, जैसे अभी दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे आपका स्टार्ट हुआ है, तो दिल्ली से अगर वो स्टार्ट हुआ है तो दिल्ली के किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट से आपका वो द्वारका से आपका स्टार्ट हुआ है, तो जिस पॉइंट से आपका एक्सप्रेसवे स्टार्ट हुआ है तो वहां पे जो आपका chainage सिस्टम होगा वो होगा जीरो जीरो।
ठीक है, जीरो प्लस जीरो इस तरीके से उसको लिखा जाएगा कि वहां पे आपका जीरो आपका chainage है। इसके बाद क्या होता है कि आपका किसी स्पेसिफिक डिस्टेंस पे, मतलब कि एक specific bridge along the road might be located at a distance of 500। अब जैसे हम जीरो से चले, जीरो से चलने के बाद में क्या हुआ कि 500 मीटर की डिस्टेंस पे जो है आपका एक ब्रिज वहां पे आ जाता है। तो अब इस ब्रिज को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे कि आपका ये ब्रिज किस chainage सिस्टम पे आपका है, तो इसको हम लोग लिखेंगे बेसिकली कितना, जीरो प्लस फाइव हंड्रेड, ठीक है, इस तरीके से हम लोग इसको रिप्रेजेंट करेंगे। बेसिकली जीरो जो है रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, किलोमीटर को, और ये जो आपका 500 रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, आपका मीटर को, ठीक है। अगर यहीं पे लिखा होता कि थ्री प्लस थ्री फिफ्टी, तो इसका मतलब ये होता कि तीन किलोमीटर और 350 मीटर, 3.35, या फिर इसको ऐसे भी हम लोग लिख सकते हैं कि 3.35 किलोमीटर। कोई एक पॉइंट है, मान लीजिए कोई एक अंडरपास है आपका किसी भी हाईवे के प्रोजेक्ट पे, जिसका जो chainage है वो आपका कितना है, three plus three plus three fifty. तो इसका मतलब ये हुआ कि जहां से आपका हाईवे स्टार्ट हुआ है उस पॉइंट से आपका जो उस पर्टिकुलर अंडरपास की जो लोकेशन है वो लोकेशन क्या आपका तीन किलोमीटर साढ़े तीन सौ मीटर, ठीक है, या फिर 3.35 मीटर। तो ये यूज किया जाता है आपका लोकेशन को आइडेंटिफाई करने के लिए। मान लीजिए कोई स्पेसिफिक पॉइंट मुझे आइडेंटिफाई करना है, या फिर आपका कोई लोकेशन, या फिर हाईवे पे क्या हुआ कि आपका कोई एक्सीडेंट हो गया, तो उसको अगर मुझे आइडेंटिफाई करना है तो मैं आपका chainage सिस्टम के थ्रू जो है उसको आपको आइडेंटिफाई कर सकता हूँ। जब भी आप किसी रोड से या किसी हाईवे से आप पास करते हो आ, तो आपने देखे होंगे कि रोड के साइड में साइड में जो है आपको इस तरह के स्टोन्स जो है वो आपको लगे हुए मिलते हैं। ये अलग अलग कलर के होते हैं। बेसिकली क्या होता है कि जो नेशनल हाईवे होते हैं उसमें आपका टॉप कलर जो है वो येलो रहता है और बॉटम वाला कलर जो है आपका व्हाइट रहता है। जितने भी आपके स्टेट हाईवे होते हैं उसके अंदर टॉप कलर आपका ग्रीन का होता है और बॉटम कलर आपका जो है व्हाइट होता है। इसके अलावा जितनी भी जो आपकी सिटी रोड्स होती हैं या फिर आपकी आपका जो डिस्ट्रिक्ट रोड होती है उसका टॉप आपको जो है मिलेगा किसके अंदर, आपको ब्लैक कलर के अंदर, और बॉटम आपका व्हाइट रहेगा। इसके अलावा जो आपकी रूरल रोड होती है, विलेज रोड होती है, वहाँ पे टॉप आपको जो है ऑरेंज कलर का मिलेगा और बॉटम जो है आपको व्हाइट कलर का मिलेगा। तो बेसिकली ये हमें बताते हैं कि आपका हम नेशनल हाईवे पे हैं या फिर स्टेट हाईवे पे हैं या फिर हम किसी डिस्ट्रिक्ट रोड या फिर रूरल रोड पे हैं। साथ ही साथ इन पे आपने कुछ नंबरिंग भी आपने देखी होगी। तो बेसिकली ये आपके किलोमीटर को भी रिप्रेजेंट करता है। मान लीजिए किसी स्टोन पिलर पे जो है आपका फाइव मेंशन है, तो फाइव का मतलब ये है कि फाइव किलोमीटर है आपका, क्योंकि हर एक किलोमीटर पे आपके लगे हुए होते हैं। जैसे chainage जो होते हैं वो भी आपका हर एक किलोमीटर पे आपका होता है, ठीक है। इसी तरीके से ये आपके chainage को भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो मान लीजिए अगर कहीं पे फाइव लिखा है तो ये पर्टिकुलर लोकेशन रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपका यहाँ पे फाइव chainage है, ठीक है। ऐसे कहीं पे सिक्स लगा है, टेन लगा है, इलेवन पे लगा है, क्योंकि हर एक किलोमीटर पे होते हैं। साथ ही साथ आपका जो है ये आप मेजर सिटीज़ को भी आपका रिप्रेजेंट करते हैं, या फिर नियर बाई कोई सिटी आने वाली है उसकी डिस्टेंस को भी ये आपको रेगुलर बताता रहेगा कि आपका किस पर्टिकुलर डिस्टेंस पे कितनी आपकी जो सिटी है वो कितना डिस्टेंस बचा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है मुंबई टू फोर्टी, तो जिस पर्टिकुलर लोकेशन पे आपका ये पिलर था वहां से मुंबई की जो डिस्टेंस थी वो आपका 245 किलोमीटर थी। तो ये आपका रिप्रेजेंट करते हैं chainage को। chainage सिस्टम भी आपको जो है ठीक से क्लियर हो गया होगा कि अगर आपको कोई भी लोकेशन आइडेंटिफाई करनी है, मान लीजिए कहीं पे आपका लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, कोई आपका हाईवे का कोई प्रोजेक्ट है और वहां पे लिखा हुआ है आपका four two forty plus five hundred, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि टू फोर्टी किलोमीटर और आपका फाइव हंड्रेड मीटर, ठीक है, ये किलोमीटर है आपका। जिस पॉइंट से मेरा आपका हाईवे स्टार्ट हुआ है उस पॉइंट से दो सौ चालीस किलोमीटर और पाँच सौ मीटर, ठीक है, ये पर्टिकुलर उस लोकेशन को आपको क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है। चलते हैं वापस से अपनी ब्रिज के drawing के अंदर और वहां पे देखते हैं कि आपका बेसिकली जो मेरी drawing है वो आपका क्या कहना चाह रही है। तो यहाँ पे जो ये पर्टिकुलर जिस drawing ब्रिज की हम लोग जो है यहाँ पे आपका drawing reading कर रहे हैं, इसका जो आपका chainage है वो है आपका कितना, three plus two eighty eight kilometre, ठीक है। दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे, तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपका तीन किलोमीटर पे और दो सौ अट्ठासी मीटर पे जो है आपका ये जो पर्टिकुलर जो आपका अंडरपास है ये पड़ता है, ठीक है। अब आते हैं इसकी राइट साइड पे। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इसके अंदर आपका पूरा का पूरा आपका जो है आपकी टेबल जो है यहाँ पे दी गई है, जिसके अंदर आपके जो है पर्टिकुलर chainage पे आपका क्या लेवल है वो आपका यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। जैसे यहाँ पे एफ आर एल है आपका N S twenty four main carriageway है आपका, एग्जिस्टिंग रोड ग्राउंड लेवल आपका यहाँ पे मेंशन किया गया है, साथ ही साथ किस chainage पर आपका क्या लेवल है। अगर मैं बात करता हूँ फर्स्ट chainage आपका three plus two seventy nine point three five, तो इस पर्टिकुलर chainage पे जो आपका आर एफ आर एल है वो आपका two hundred six point seven zero nine है और आपका जो एग्जिस्टिंग ग्राउंड लेवल है वो आपका two hundred two point two three three है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम आते हैं तो नेक्स्ट नेक्स्ट chainage पे आपका जो है three plus two eighty five point zero five chainage पे आपका जो है एफ आर एल जो है आपका two hundred six point seven one five है और एग्जिस्टिंग ग्राउंड लेवल जो है आपका two hundred point nine nine two है। इसके बाद नेक्स्ट जो आपका chainage है three plus two ninety point nine five zero पे आपका जो एफ आर एल है वो आपका two hundred six point seven two two है और आपका जो एग्जिस्टिंग ग्राउंड लेवल है वो one nine nine point two one five है। ऐसे नेक्स्ट जो chainage है आपका three plus two ninety six point six five पे आपका जो एफ आर एल है वो आपका two hundred six point seven two nine है और आपका जो आ, अगर आप ये देखेंगे एग्जिस्टिंग ग्राउंड लेवल तो two hundred point three four one. तो हम chainage की लोकेशन से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये जो पर्टिकुलर लोकेशन है कहाँ पे है और उसका आपका एफ आर एल क्या होगा और उस पॉइंट का आपका एग्जिस्टिंग ग्राउंड लेवल क्या होगा। अब मैं आपका दूसरे सेक्शन पे आता हूँ कि जो कि मेरा राइट हैंड साइड वाला सेक्शन है, तो यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी आपका chainage three plus two sixty three point three five five पे आपका जो एफ आर एल है वो two hundred six point six nine है और आपका एग्जिस्टिंग ग्राउंड लेवल जो है वो आपका two hundred one point one seven four है, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट chainage आता है three plus two sixty nine point zero five, तो यहाँ पे आपका जो एफ आर एल है वो two hundred six point six nine nine है और आपका जो एग्जिस्टिंग ग्राउंड लेवल है 199.350 है। इसके बाद नेक्स्ट chainage आता है थ्री प्लस टू सेवेंटी टू, तो ये one nine nine point nine zero two और उसके बाद में आपका जो एफ आर एल है वो two zero six point seven zero five है। इसके बाद next R L, next chainage है एंड लास्ट chainage आपका क्या है कि three plus two eighty point six five, तो यहाँ पे एफ आर एल है आपका कितना two hundred six point seven one seven और आपका यहाँ पे जो एग्जिस्टिंग ग्राउंड लेवल है two hundred one point one six four. तो आपको chainage का भी सिस्टम आपको क्लियर हुआ होगा कि chainage बेसिकली क्या होता है, उस किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट को कैसे आपका जो है आइडेंटिफाई किया जाता है। तो आपके लिए एक होमवर्क है कि अगर किसी भी लाइन पे अगर ये लिखा हुआ है आपका two forty four, two forty eight plus nine zero one, तो इसका क्या मीनिंग होगा, तो ये कमेंट सेक्शन में जो है जरूर बताइएगा। आपको वैसे पता है, आप इसको बड़े आसानी से जो आपका बता देंगे। तो बेसिकली जो कॉन्सेप्ट था वो ये था कि आपका जो chainage सिस्टम होता है वो क्यों ज़रूरी होता है और वो क्यों आपका जो है मार्क किया जाता है। इससे हम लोकेशन को बड़े आसानी से जो है आपका आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ताकि जो है हमें फ्यूचर में आपका रोड को बनाने में भी आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, रोड को मेंटेन करने में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है, और इन फ्यूचर में अगर कोई एक्सीडेंट वगैरह होता है या फिर कोई डैमेज वगैरह होता है किसी पर्टिकुलर स्ट्रक्चर पे, तो हम उसकी लोकेशन को बड़े आसानी से जो है आपका आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो ये आपका पार्ट थ्री था जिसके अंदर हम लोगों ने आपका chainage सिस्टम को जो है आपका यहाँ पे डिस्कस किया। इसके अलावा जो है आपका पार्ट फोर, पार्ट थ्री, फोर, फाइव आपके कंटिन्यूअस जो है आपके आते रहेंगे। बस आपको वो मिलेंगे तभी जब आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। और लास्ट में वीडियो को एंड करने से पहले फिर से बोलूँगा कि अगर आप किसी भी टॉपिक पे कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि उससे रिलेटेड आपको कोई वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में उस टॉपिक का नाम मेंशन जरूर कीजिएगा, हम उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो जो है आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे जो है आपको प्रोवाइड जरूर कराएंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट पार्ट के अंदर। Okay, thank you.